अमीक जामेई जी, पहले जब तक इलेक्शन कमीशन ने रैलियों पर पाबंदी नहीं लगाई तो सब लोग कह रहे थे कि बीजेपी लापरवाह है, बीजेपी सरकार में है, कुछ नहीं कर रही है और चुनाव आयोग कुछ नहीं कर रहा है। और आज जब पाबंदी लगा दी है तो वो भी गले से नीचे नहीं उतर रहा है। बीजेपी कह रही है घबरा रहे हैं, हार मान ली है, इसलिए बहाने ढूंढ रहे हैं।
नहीं पिनाज 10 मार्च को लाल इनकलाब होगा, उत्तर प्रदेश में बदलाव होने वाला है। अब इस बदलाव को आप किसी भी तरह से आप इसको रोक नहीं सकते जो उत्तर प्रदेश में 10 मार्च को होने वाला है। हमने वेलकम किया, माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा कि जो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो गाइडलाइंस हैं, पूरे समाजवादी लोग उत्तर प्रदेश में उसका पालन करेंगे, क्योंकि समाजवादी लोग चाहे सरकार हो या विपक्ष में हो, पाँच साल हमने काम किया है। पिछले एक साल से माननीय अखिलेश यादव जी पूरे उत्तर प्रदेश में रथ यात्रा के जरिए अपनी गरीब जनता, कमजोर लोगों के बीच में है।
हम्म हम्म
तो हमारी समस्या तो बिल्कुल ये नहीं है, लेकिन हाँ, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो खुद मुख्तारी है उसको लेकर हमारा ये सवाल ज़रूर है। हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को कल एक चिट्ठी भी समाजवादी पार्टी ने लिखी है पार्टी की तरफ से कि ये जो अवनीश अवस्थी है चीफ सेक्रेटरी, ये जो नवनीत सहगल है सूचना के, Prashant Kumar ADG law and order, Amitabh Yash ADG, इन सभी ने पाँच सालों में भारतीय जनता पार्टी के लिए खुल के बतौर ब्यूरोक्रेट नहीं, बतौर भारतीय जनता पार्टी के वर्कर काम किया है। इनके रहते हुए निर्भीक, स्वतंत्र, निष्पक्ष चुनाव नहीं हो सकते। समाजवादी पार्टी मांग करती कि पहले इन सभी लोगों को इस पोजीशन से इनको जो है हटाया जाए।
नहीं, मैं आपसे क्या पूछ रही हूँ, डिजिटल कैंपेन के खिलाफ जो आपने कहा ठीक है, वो आपका एक अलग मुद्दा हो सकता है, उसका पूरा सम्मान करते हैं, आपको अपनी राय रखने का अधिकार है।
दूसरी बात यह है कि जो भी कोविड का प्रोटोकॉल होगा हम उसका जो है पालन करेंगे। पीनाज,
लेकिन आप सुनिए ना, सुनिए ना, यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर जो बयान, जो ट्वीट किया गया है वो मैं आपको बता देती हूँ। डिजिटल कैंपेन को लेकर समाजवादी पार्टी की तरफ से जो कैंपेन किया गया है अखिलेश यादव के चाचा द्वारा, झंडा, बैनर, पोस्टर, होर्डिंग कुछ नहीं लगा सकते, सभा, नुक्कड़, रोड शो, रैली भी नहीं कर सकते।
वो मुझे याद है, मुझे याद है।
तो मालूम है ना आपको, तो फिर तो फिर ये ये क्यों, ये क्यों? आपको जनता की जान की परवाह नहीं है? आप तो समाजवाद की बात करते हैं, आप तो कहते हैं कि हम आ, लोगों के साथ हैं, उन अस्सी फीसदी लोगों के साथ हैं जिनके पास रोजगार नहीं, काम नहीं, गरीबी है।
पीनाज, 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 पीनाज,
हम्म।
पीनाज, पीनाज, पूरे उत्तर प्रदेश में जो पूरी इंसानों का, गरीब लोगों का, कमजोर लोगों का, बुजुर्गों का, नौजवानों का जो आशीर्वाद माननीय अखिलेश यादव जी को मिला था, ये बात तो सही है कि उसने पूरी भारतीय जनता पार्टी को परेशान कर दिया था। देश के प्रधानमंत्री को टेंट गाड़ना पड़ गया माननीय अखिलेश यादव जी को टैकल करने के लिए। लेकिन जब इन्होंने ये देखा, प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, दिल्ली में बुद्धिजीवी हैं, उनका बहुत बड़ा तजुर्बा है, उन्होंने तानाशाही देखी है, अधिनायकवाद देखा है। उन्होंने ये कहना है कि इस पूरी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से को जिस तरह से प्रधानमंत्री जी ने अपने घर बुलाया,
तो आप ये बताइए कि आप लोग डिजिटल कैंपेन के खिलाफ हैं या साथ खड़े हैं? क्यों चुनाव आयोग को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं?
नहीं, पि, पिनाज, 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 ये भारत के लिए बहुत ही गंभीर घटना है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को प्रधानमंत्री जी ने अपने दफ्तर बुला लिया। ये कभी नहीं हुआ। ये प्रणाली गलत है।